आपना सोलर स्ट्रक्चर दोस्तों मैंने वीडियो में देखते थे कि मेरा जो सोलर पैनल था वो मैंने वैसे ही छट पर रखा हुआ था बट काफी लोगों के कमेंट्स भी आते थे उसके लिए कि आप जो है प्रोपर इसे फिक्स कीजिए सोलर पैनल को जो है सोलर स्टैंड पर लगाई है तो दोस्तों काफी मशक्कत के बाद मैंने जो है अपना सोलर स्टैंड ले लिया है और चलिए आपको दिखा देता हूं कि जो मेरा सोलर पैनल है वो किस तरह से रखा रहता था और फिर आपको मालुम चलेगा जो पैनल लिया ह वह स्टेंड लिया है वह मैंने वही को लिया है तो एक मिनिट आप पहले देख लीजिए तो दोस्तो जो आप देख रहे हैं वह पैनल रखा हुआ है उधर मैं थोड़ा सा जूम करता हूं जी तो अब यह सिच्वेशन देखे दोस्तो यह जो है हमारी चत है और मुझे वहीं पर रखना है क्योंकि उस पर ज्यादा आना जाना नहीं होता है तो उसको ही मैं यूटिलाइज करना चाहता था कि अपने जो भी पैनल लगाऊं मैं उस पर लगा लूँ दिक्कत यह हो रही थी कि यह टंकी है वहाँ पर तो मुझे कुछ इस तरह का सोलर स्ट्रक्चर चाहिए था कि वो इस टंकी के ऊपर उचा हो और यह जो पैनल्स हैं इस टंकी के ऊपर आ जाए और उस साइड के आ है कि थोड़ा सा च्छाएं जो है परचाई भी नहीं आती है किसी चेज की जल्दी नहीं मिल रहा था तो कुछ स्टैंड देखिए आपको मैं दिखाता हूं उधर लगे हुए हैं यह किसी और के हैं ओनलाइन ओन ग्रिड सोलर सिस्टम लगाया हुआ हुआ है उन्हों लगाया हुए तो यह देखिए यह ऐसे काफी उचे सोलर लगे हुए है पर इन में क्या ह सोलर पैनल तो बाड़े सोलर इस ट्रक्चर होते हैं उन्हों में आप को चौछ मिल जाती ही है उत्फे मिलने की वह उत्त हवा square तीन ही लगाने है कि एक कीलोवाट का सिस्टम है आप जानते हैं तो उसमें क्या है हमें इतना ऊंचा नहीं मिल बिल रहा था खाफी चोटे मिल रहे थे मैंने ओफ-नाइन काफी ट्राइट किया हालाइकि घंभ Kufenback करेंकि काफी कम कीम Egg moоров दिल रहा थे मिरको पर जो है उन्की डिक्त ही थी कि वह इतने उंचे नहीं मिल रहते हैं और उसमें सिर्फ लेग जो मिल रही थी इन पेनल्स वाले में दो ही मिल रही थी पीछे-पीछे की आगे के लिए कोई लेग नहीं थी उसमें तो इस कारण से वो जमीन पर पेनल रखा रहता आगे से और पीछे से उंचा उठा हुआ था इस करेका सोलर स्ट्रक्चर मुझे मिल रहा था ओफ लाइन और काफी सच्टे में मिल रहे थे दोस्तों क्वालिटी उनकी बढ़िया थी बट सिर्फ कमी थी कि उनमें जो है आगे के दो छोटी लेग होती हैं वो नहीं मिल रही थी तो चली मैं सामने सामने वबर बात करते हैं दोस्तों उनमें जो है ओफ लैन में आगे की दो लेगस नहीं मिल रही थी पीछे-पीछे की दो लेग समय थी तो उसें क्या है वह नहीं रही थी बात अंकी अड़ी थी मेरी तो इसलिए मुझे जो हैं ओन्लाइन ही खरीदना पड़ा और मैंने खरीदा अपनी जानिमानी लूम सोलर से इंडिया की नमबर वन कमपनी से मैं खरीदना नहीं चाहता था फिर भी मुझे लेना पड़ा क्योंकि काफी महंगा मिल रहा था तो मैं आपको दिखा देता हूँ कितने में लिया मैंने तो मैं आपको बिल दिखा देता हूँ मैंने कितने में खरीदा तो ये मैंने देखिए यहां लिखा हुआ है लूम सोलर थ्री पैनल स्टेंड 375-440 वोट्स होरिजेंटल स्टेर डिजाइन सोलर पीसिज फास्टनर और ये सब जो है नेट अमाउंट है चववन सो रुपे सो रुपे का डिसकाउंट मिल गया था क्योंकि आप जब भी इनसे खरीदते हैं तो उपर आता है कूपन वेलकम कूपन लगा के आप सो रुपे का डिसकाउंट ले सकते हैं तो ये पातवन सो का था और मेरे को चववन सो में मिल गया डिसकाउंट होके तो ये चववन सो रुपे का मुझे मिला है कि डिजाइन मुझे पसंद था और जो है मैंने खरीद लिया हाला कि मुझे जो है ऑफ लाइन सिर्फ साड़े चोदा सुरुपे में मिल रहा था उस पर भी तीन पैनल कनेक्ट हो सकते थे होरी जैंटली हो सकते थे बस दिक्कत थी तो ये थी कि वो जो आगे से उसमें कोई आगे की साइट से पीछे की साइट से उ HunCha हुँथा कोई दिक्कत नहीं थी पर आगे से कोई लेक नहीं थी तो इसमें क्या था कि मेरी टैंकी अड़्धी अड़ती तो मुझे चार लेक वाला चाहिए था था चार लेग वाले थे बट उसमें क्या कि बड़ा सोलर स्ट्रक्चर थे उसमें छे जो है हां छे पैनल्स का था तो मैं वो नहीं मुझे चाहिया नहीं था तो यह नहीं लिया ओफ-लाइन तो फिर मैंने यही लिया अब में बात आती है कि कैसी quality थी मिली मुझे इतने रूपे खर्चने के बाद तो quality से पहले मैं एक चीज बता दूँ आपको कि मेरा experience कैसा रहा जब मैंने इसको order किया मैंने इसको order किया 22 थारिक को 22 जून को 22 जून 2021 तो इसमें बिल में दिखते है कब में लिखा हुआ है हाँ देखितीर लिखा हुआ है भी ठीक लिखा हुआ है यहां देख सकते हैं 22 जून 2021 को बिल बनाए और यह मुझे मिला है कब करा तो मुझे चार तारिक को मिला है चार जून को कहीं पर डेट तो नहीं है यहाँ पर बट अब आप देखिए मैंने बिल में आपने देखा बाइस जून को मैंने ओडर किया ठीक है बिल भी उसी उसी को कटा है और यह डिस्पैच कब हुआ है वहाँ से लूम सॉलर से बुकिंग डेट बुकिंग डेट 29 जून को 22 जून को ओडर किया और मेरे पास मैसेज भी आ गया कि आपका डिस्पैच कर दिया गया है अभी उसमें उन्होंने मेरे को मेल आ गई तो मैंने वो मेल आपको दिखा देता हूं देखिए उसका जो ट्रेकिंग नंबर है वो कामी न नंबर जिसे बोलते हैं यह तो अब यह देखिए काफी फोन वगयरा करने पर काफी परेशान होने के बाद उन्होंने आजकल आजकल करते करते 29 तारीक को डिस्पैच किया है फिर मैंने बात करी जब लूम में तो हाँ ठीक कर देंगे कल कर देंगे कल हो जाएगा कल हो के आपका कल तक हम डिसपैच कर वा देने मुझे लिखा हुआ है इनगो39 को मिला नहीं अलएब जो है कि सेंट में पेरищ सेंट में इतना टाइम लगा बाइज जून से चार जुलाई आप लगाईए कितने दिन होगे बाइज और आठ तीस और चार तो बारा दिन लगे बारा दिन एक सेम स्टेट में जो की बहुत नजदीक हैं उनसे अरियाना में ही है ये लूट सोलर सोरी और अपने स्टेट में इतना टाइम लगा दिया इन्होंने डिलीवर करने में अगर इनके पास आउट ओफ स्टोक था तो ये पहले ही बोल देते मुझे कि आउट ओफ स्टोक है भी हम जब भी स्टोक में आएगा आपको डिस्पैच कर देंगे कोई रिकति सच बोलो हम स जैसे Amazon Flipkart इन पर होता ओनलाइन आप कभी पर्टेस करेंगे तो क्या है अगर कोई तीज आउट ओफ स्टोक है तो वहां पर ओडर ही नहीं लेंगे ओडर ही नहीं होगा आपको वहीं पर दिखाएगा आउट ओफ स्टोक तो ओडर ही नहीं होगा यहां भी ऐसा ही होता तो जादा बेटर रहता नहीं पर ऐसा नहीं है इनके पास क्योंकि पेमेंट जो है पहले ही करनी होती है इंकी तो आपकी पेमेंट चली जाएगी एक बार इनके पास आपकी पेमेंट आ जाए फिर यह आपको अपनी मर्जी से डिलीवर करें क्योंकि पेसे तो आ चुके इनके पास कोई टेंशन ही नहीं तो यह तो रहा हमारा डिलीजी का एक्सपीरियंस अब आती है बात क्वालिटी की चलो ठीक है इतने दिनों तक वेट किया आपका मन पसंद पैनल था आपको आखिर कार मिल गया तो अब फिर महेंगा भी इतना कहाँ साड़े चोदा सो और चलो ठीक है वो तो चोड़ो वो तो लेना ही नहीं था पर चबवन सो रुपे का सोलर स्ट्रक्चर जिसके तीन पैनल लगेंगे उसकी क्वालिटी कैसी है तो चल यह क्वालिटी दिखाते हैं हम आपको इतना लंब आप इस पर 375 वोट से 440 वोट तक के पैनल तीन कनेक्ट इस पर लगा सकते हो और जो पैनल है वो आपके जो है श्टेयर वाइज मतलब श्टेयर डिजाइन बोलते हैं इसको होरिजेंटल होरिजोंटल वे में इसमें इस पर लगेंगे तो आप देख सकते हैं मैं अभी क्वालिटी के बारे में दिखाऊंगा और पूरा देखेंगे आप किस तरह से इसको फिट किया जाएगा बाकी आप देख सकते हैं किस कंपनी का है आप समझी कहें होंगे यह आपको लिखा हुआ नजर भी आ रहा होगा बोक्स पर तो यह चार नोज जो है मेरे को मिले हैं एक यह सबसे बड़ा जो है आपको नजर आ रहा होगा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा फिर एक यह बोक्स तो यह बोक्स के अंदर जो है इसके फास्टनर वगएरा और और नट बोल्ट हैं और यह जो है स्टेंड है तो यह छोटे वाले आगे के लिए हैं और वह कि इसमें मैंने जो नोटेज किया है वह मैं आपको बताता हूं कि इसमें एक जो है कमी मुझे नाज़गाई क्योड तो इसमें जो मैं कमी मताऊं मैं इक चीज बता दूं आपको सोलर प्रक्चर में जो सोलर स्ट्रक्चर होता है वो इतना महेंगा होता है वो इसलिए होता है क्योंकि ये गैलोनाइजड आयन से बना होता है मतलब कि ये एक जो लोहे का ही होता है बड़ उस पर जो है एक जिंक की कोटिंग होती है जिंक या गैलोनाइजड कोटिंग होती है उस लोहे पर फिर जो है उस पर जंग वगएरा कभी कुछ नहीं लगता पर वे तब तक नहीं लगेगा जब तक वो कोटिंग होगी उस पर जिस तरह यह है आप देख रहे हैं इसको कोटिंग हुई है यह बनता है company में तो इसको बना कर जो है उस पिगले हुए उसमें गलनाइज या जिंक बोलते हैं इतना मेरे को मालूम नहीं है उसको क्या बोलते हैं उसमें इसको dip किया जाता है और निकाल लियाता है तो वह तब किया जाता है पूरा पूरा structure बनाने के बाद जब complete हो जाता ह है तब उसको dip किया जाता है फिर उसको निकाल लिया जाता है तो उसके बाद जो है वह इस पर रत इसको चड़ जाती है जिसके बाद वह कभी नहीं उतरती है और जो है उसके कभी जंग नहीं लगता है तो वह सब होने के बाद उस पर आप कभी भी जैसे आगर dip करके इसको गल्मराइज कर दिया गया तो उसके बाद आपको इसमें कभी सुराख नहीं करने कोई होल नहीं करना होता है ना ही कोई welding करनी होती है ना ही से आरी से काटना होता है इसको आपको जैसे आया है वैसे ही fix करना होता है अगर आप उसको काट देंगे कहीं से आरी से काटेंगे या फिर यह होल अगर आप बनाएंगे ड्रिल करके या फिर आप उसको मोडिफाई करके वेल्डिंग वगारा करेंगे तो होगा क्या जहां भी आप उसको मोडिफाई करेंगे उसको काटेंगे होल करेंगे या वेल्ड बारिस का पानी वगेरा जाएगा और फिर वो चंग वहाँ से स्टार्ट होगी और फिर वो अंदर पूरा खा जाएगा लोहे को तो फिर का आपका जो है कोई पाइदा नहीं हुआ गैलोनाइज्ड स्ट्रक्चर लेने का तो अभी मैं जो है इतनी बात मैंने आपको इसलिए बताई क्योंकि वो कमी मुझे इसमें नजर आई और आपको भी मैं दिखाऊंगा कि यह देखिए आपको दिखाता हूँ यह जो है न यह पेंट हुआ है सिल्वर कलर का पेंट किया गया इस पर इधर भी जो है यह पेंट किया गया है सिर्फ इस पोर्शन पर यह ठीक है यह दिखिए पेंट यहां पर भी लग गया है आप देख पारे होंगे यह जो है पेंट यहां पर टपका है यहां करते करने के दौरान तो यह पेंट नजर आ रहा है बाकि यह सही है यह गहलो यहां आप देखिए गोर करिए अगर कैमरा देख दिखा पाए तो यहां पर जो परत है वो ही नहीं इधर कोर्न से देखिए यह जो परत होतीं है जिंकी वो है नहीं और दूसरा यह इन्होंने वेल्डिंग की है इसको बनने के बाद गैलोनाइज करने के बाद वैल्डिंग की गई है जिसके कारण उन्होंने फिर उस पर सिलवर पेंट किया है तो अभी आपको दिखाता हूँ इसमें तो आप नहीं देख पाएंगे सिलवर प्रेंट हो गया है मैं कैमरे को थोड़ा सा ले चलता हूँ आपको दिखाने के लिए ये देखिए अगर ये वेल्डिंग जो है बाद में करी गई होती बाद में करी गई है इसलिए ये निसान है वेल्डिंग का कोई भी वता सकता है वेल्डिंग के निसान है नहीं तो वेल्डिंग पहले हो जाती और बाद में इसको गलनाइज़ किया जाता उसमें डिप करते तो ये निसान आपको नहीं देखने को मिलते पर ये निसान है और यहां पर देखिए आप क्लियर देख सकते ह उसके बाद paint किया गया है, देख सकते हैं आप, इसको चुपाने के लिए paint किया गया है, और वो भी डंग से नहीं कर पाए है, तो यह आप देख सकते हैं, जहां पर welding की गई है, वहाँ silver paint किया गया है, और आपको दिखाता हूँ, अब इस side देखें, मैं दिखाता हूँ आपक यह देखें, यहां पर, यह जो welding होती है, उसके बाद, जो है, welding करने के बाद, जो एक पररसी बन जाती है, वो उतर गई है, और यह अंदर से, जो iron है, वो नजर आ रहा है, तो, अब होगा क्या, बारिस में यह जंग पकड़ लेगा, और यहां पर जंग पकड़ने के बाद यह दीरे-दीरे जंग, इस पर चड़ता जाएगा, और इसको खा जाएगा, जैसे-जैसे यह पुराना होता जाएगा, तो, यह structure लेने का, मुझे कोई फाइदा नहीं होगा, क्योंकि, यह चले गई ही नहीं, यह कुछ सालों बाद, मैं उतारता हूँ, देखिए, यह जो ह अगर मैं इस पर चोट मारूंगा, वैल्लिंग करने के बाद क्या होता है, एक अच्छा वैल्डर, जो वैल्लिंग करेगा, उसके बाद उसको किसी चीज़ से ठोक कर, किसी लोहे की चीज़ से, इसको उतार देता है, जो परत उपर बन जाती है, वैल्लिंग के, इसको उतार जाएगा अदर्वाइज पेंट जैसे ही उत्रा यह जंक पकड़ लेगा और जंक दीरे-दीरे सारा जो है नीचे से खराब कर देगा तो यह क्वालिटी है आप देख सकते हैं यही नमबर वन क्वालिटी है अभी कुछ लोगों को बहुत बुरा लगेगा बाकि जिनको पैसे खर्च करने अना उनको यह सही लगेगा उनको यह जागरुप करने वाली वीडियो होगी बाकि देखिए यह वेल्डिंग बाद में की गई ह और उसके पैंट करने की कोशिक की गई है तो अभी इसमें आपको कहीं यह इस तरह का पैंट नहीं नजराएगा उपर से लेकिन नीचे था क्योंकि यह पूरा बनाके उसके बाद इसके जिनक की कोटिंग की गई है यह पूरा पूरा बढ़े वाला ठीक है ठीक है ये ठीक है सिर्फ इन्होंने क्या किया है ये जो बेस प्लेट है इसको वैल्ड किया है ये बनने के बाद ये पहले बनवाया गया है इसको कोटिंग करवाई गई है और फिर उस पे वैल्ड किया इन्होंने खुद या करवाया है कसी से अब ये वैल्ड बाद में करवा पहले ही वेल्डिंग करवा कि फिर इस पर कोटिंग करवानी थी पर ऐसा नहीं किया गया है इधर भी देखिए वही चीज इह यहां पेंट किया गया है तो यह गलत होता है ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए तो आप जब भी सोलर स्ट्रक्चर लें इस चीज को अच्छे से पर तो दोस्तों मैने टेप अटा ली है इनकी कोल लिया है अब देखिए यहां पर यह आपको साफ-sाफ नजर आ रहा है पेंट से कवर करने की कोशिश किगई है इनकी जो कार्स्तान है इन्होंने जो की है उसको इन्होंने छुपाने की कुश्च करिए पेंट से अब भaiser यह जो पेंट जोग है यह जो है मज़ूरों नहीं की होगी कोई वर्कर जो होंगे वो ही करते होंगे तो इत बस ऐसे फटा-फट कर दिया उन्हें क्या पता यह कितना इस चोरी को छुपाने की कोशिस कर रहे हैं तो यह देख सकते हैं वैल्डिंग की तो यह नहीं उतारा इसको पता नहीं क्या बोलते हैं वैल्डर अच्छे तरह से बता पादेंगे जो वैल्डिंग करते होंगे उनको नोलीज होगी यह जो ब्लैक ब्लैक जम जाता है वैल्डिंग के उपर उसे क्या बोलते हैं इसको वो वैल्डर जो होते हैं वेल्डिंग करने के बाद ठोक कर जो है ना किसी चीज से हतोडे से किसी से उतार देते हैं इसको तो इन्होंने वो नहीं उतारा यह कारबन सा है क्या होता है कुछ होता है यह जाड़ दिया जाता है अभी चलिए आप देख रहे हैं यह वेल्डिंग के ही निशान है यह सब व देख सकते हैं यह देख सकते हैं अंदर से दिख रहा आपको सिल्वर पेंट किया गया बाद में इस वैल्डिंग को छुपाने के लिए कि बहुत गलत है वेल्डिंग तो होने ही नहीं चाहिए बाद में जब इसको एक बर लोगे को गपनेकर दिया जाता है, वो स्फांट जिंक किया जता है उसको जिंकमें डिप किया जाता है अब उसको गलोनाईज करने के बाद तो उसमें modification करेंगे तो भेकार है फिर आपका कहना है कि लनाइट करवाना यह पेंट कितने दिन चलेगा जिन्दकी वर नहीं चलेगा इसमें अब पेंट करते रहना पड़ेगा निसान देख सकते हैं आप उपर तक कहा तक पेंट किया गया है इन्हें लगा कि छुपा तो ओनदार ही तो जल जाता है कि अलग पेंट हुआ हुआ है यहाल सारों में ही है इकर देखिए वहां पर भी यह तो यह उत्र रहा है यहां जंग लगना स्टार्ट हो जाएगा और पिर अंदर यंदर जंग का जाएगा इसको तो मुझे पेंट रनना पड़ेगा और यह है क्वालिटी इनकी इतना मेहंगा खरीदो और यह देखने को मिलेगा आपको चलिए यह वाला और दिखाता हूं आपको कि इसमें तो लीजिए इसमें भी देख लेते हैं कि यहां पर भी पेंट किया गया है और वह कार्बन जो उत्रा है यह जो है लोहा है और यह तुरंट भीगते ही पानी पड़ते ही यह जंग लगना स्टार्ट हो जाएगा ठीक है पेंट भी ठीक से नहीं किया चलो अब हम उनकी तो गलती कहें सकते गलती तो हमारी ही है कि हमने जो है एक बढ़त होकर खाई उसके बाद भी वही गलती फिर करी तो गलती अपनी है और किसी की नहीं है बस मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि आप जो है गलती ना करें मैं उसका भी दिखा देता हूं यह पेंट है कि पेंट किया गया है तो मैं आपको यह इसलिए दिखा रहा हूं कि अगर आप चाहते हैं अच्छी क्वालिटी का लेना तो देख भाल के लिए डीलर से ले अपना फिजिकली जाकर देखें पसंद करें फिर ले ऐसे पहले पैसे दे दे बिना देखें और फिर वो आपके घर पर आये और आप उसको बदलवाही न सकें रिप्लेसमेंट का आपको मालूमी है किस तरह से रिप्लेसमेंट मेरी हुई थी तो फिर भी मैं अगर यही कहना है मेरा कि आप आपकी मर्जी है कि आप कहां से लें किस से लें यह आपकी मर्जी है आप कहीं से लें यह आप पर डिपेंड करता है मैं आपको नहीं कहूंगा कि आप यह ना लें आपको अच्छा लगे तो बिल्कुल लें बट जो मैंने देखा जो मैंने मेरे को मिला वो मैंने आपको बता दिया है तो अब यह बोक्स है इसके अंदर क्या निकलता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ तो खोल लेते हैं से यह बोक्स ओपन हो गया है और इसके अंदर एक और ठैली मिली है और इस ठैली में फासनर वगेरा है तो 16 फासनर लिखे हुए है बिल पे ठीक है यही 16 फासनर है इसके अंदर गिल नेते हैं एक दो तिचार पांचे साथ आठ नो दस यह दस फासनर यह दस है में पे फासनर है तो दस ग्यारा बारा तीरा चोदा तंदरा सोला सोला फासनर है ठीक है दस एमन के सोला फासनर है और यह नट बोल्ट है इसमें दो चार छे साथ आठ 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 यह नट बोल्ट है बड़े बड़े से बागी चोटे चोटे यह वासर्ज हैं और चोटे नट बोल्ट है श्टील के तो यह भी गिन लेता हूं कितने हैं दो तीर चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा यह चोटे वाले नट तो बारा ही यह वाले होने चाहिए तीन तीन च्छ छे साथ आठ नो दस ग्यारा और एक बारा यह कर पूरे हैं तो दोस्तों यह आपने देखा कि क्या कोवालेटी मिली है इतने दिनों के वेट के बाद इतने पैसों में तो कोई भी जो मेरे वेंडर दोस्त है जो सोलार काम करते हैं उनको बताउनगा मैं इतने में जो अना आप मेरको वो बहुत बड़े वाला स्ट्रक्चर दे जेते हैं बहुत-बड़ा जिस प बहुत सारे पैनल लग जाते हैं और बहुत उचापर इतने पैनल मुझे लगाने नहीं और मुझे भी idea नहीं था कि इस तरह की quality इस तरह का मेरे को देखने को मिलेगा तो ना ही कोई YouTube पे इस तरह का कोई review है इनका किसी ने बताया किसी YouTuber ने नहीं बताया तो नहीं बताएंगे क्योंकि उन्हें जो है रेफरल से पैसे कमाने होते हैं वो लिंक देते हैं अपने description में मैं भी देता था ऐसा नहीं है कि मैं नहीं देता था कि मैंने अनजाने में जो है तब मुझे मालूम नहीं था बट अब मुझे मालूम हो गया है उसके बाद भी मैं आपको recommend करूँ कि हाँ जी खरीदिये आप मैंने नीचे description में link दिया है आप वहीं से खरीदिये बहुत बड़ी आए तो ये गलत है ये मुझे से नहीं होगा मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकता हूँ पैसे कमाने है पर एक साफ सुत्रे तरीके से कमाने है किसी को लुटवा के नहीं कमाने है किसी का फाइदा करवा के कमाने है ऐसा पैसा मुझे चाहिए किसी का नुकसान करवा के वो पैसा मुझे मिले वैसा पैसा मुझे बिल्कुल नहीं चाहिए अपना ऐसे ही जी लेंगे तो यही था अपना मकसद और यही आपको अवेर करने का हमारा काम है जो हमेशा करते रहेंगे इसलिए आपका भी काम बनता है कि वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए हलाकि मुझे मालूम है इस तरह की वीडियोज नेगेटिव वीडियोज किसी को अच्छी नहीं जूर मेरी किसी के अष्मिद बहुत ज्यादा है जूर में जूर तारीफे करता है व्यां जिए वह बढ़ियू वह किसी कम पढ़िया से इतना बढ़िया झुलत था तो आप आप वी उससे थोड़ा धी परभावित हुए हैं तो वीडियो को नीचे जो है दिस्क्रिप्शन नीचे जो सब्सक्राइब का बेटन है उसको ब्लेक कर दीजिए प्रेस करके और उसके बगल में बेल आईकन और पहला इकन प्रेस करें और शेयर जरूर करें शेयर ज़रूर दिये दोस्तों तो अज के लिए तहीं और कुछ जानना है तो कमेंट कर सकते हैं जैन वने मतरम